नमस्कार, स्वागत है। मैं हूँ जितेंद्र त्रिपाठी। दोस्तों, ये तो जानकारी होगी सभी को कि हमारा काम जो है सारी चीज़ों के बगैर चल सकता है, मगर खाने के बगैर नहीं चल सकता। आज मैं जिस विषय पर आपके सामने बात करने के लिए खड़ा हुआ हूँ, मुझे पूरा विश्वास है कि इसके बारे में आपको बहुत कम जानकारी होगी या बिल्कुल जानकारी नहीं होगी। ये जो मेरे पीछे आप तस्वीर देख रहे हैं खूबसूरत सी, ये उसी खाने की तस्वीर है जिसकी मैं आपसे बात कर रहा हूँ। खाने का जो ओरिजिन है, जो जो भी खाना बनता है हम लोग खाते हैं, वो उसका जो बेस है, जो मूल है, वो यही है। ये कोई दाल के सीड्स हैं, किसी और अनाज के बीज हैं, इधर चावल के बीज हैं, बहुत सारे बीज, बड़ा खूबसूरत लग रहा है ये रंग बिरंगा दृश्य, ये मक्के के बीज हैं, बहुत ज़्यादा मुझे भी जानकारी है नहीं, तिल के बीज हैं, तमाम सारे अनाज के बीज हैं। ये क्यों मैं आपको दिखा रहा हूँ कि कल्पना कीजिए इस बात की कि हमारे आसपास कोई ऐसा विनाशकारी क्षण आए जब सारे जो प्लांट्स हैं वो ख़त्म हो जाएं और सारे जो बीज हैं उसके वो भी न रहें तो क्या होगा। कल्पना कीजिए कि कोई ऐसी घटना हो जाए कि कभी बहुत ज़्यादा आंधी आ जाए, हेल स्टॉर्म आ जाए, ओलावृष्टि हो जाए, बाढ़ आ जाए या और भी कोई प्राकृतिक आपदा आ जाए ऐसी कि जिसमें हमारे सारे प्लांट्स जो हैं वो नष्ट हो जाएं और फिर उनको दोबारा उगाने के लिए हमारे पास बीज ही ना हो, सीड्स ना हो हमारे पास। ये कुछ तस्वीरें हैं जो इस तरह की आपदा जब आती है तो किसान को बड़ा नुकसान होता है। ये कभी बहुत ज़्यादा आंधी तूफान आ गया या हेल स्टॉर्म आ गया, ओलावृष्टि हो गई तो ये फसल जो है बर्बाद हो गई। ये बहुत ज़्यादा बाढ़ आ गई तो ये फसल बर्बाद हो गई। ये बहुत ज़्यादा तेज़ी से हवाएं चली ठंडी ठंडी और इतनी ज़्यादा आंधी चली कि पूरे पेड़ों को इन्होंने सपाट कर दिया, फ्लैट कर दिया। और ये जो टिड्डी दल का जो हमला होता है, जो लोकस्ट अटैक होता है फार्म फील्ड्स पे, हार्वेस्ट पे, वो तो आपने सुना ही होगा। पूरा का पूरा एरिया जो है ये लोग बर्बाद कर देते हैं। मैं जिस बात पे फोकस कर रहा हूँ कि ऐसी कोई विपदा या आपदा या विनाशकारी क्षण अगर आ जाए, जिसे इंग्लिश में कहते हैं DOOMS DAY, अगर ऐसा आ जाए तो उस समय हम क्या करेंगे, हम कैसे खाना खाएंगे, कैसे अपने आप को जीवित रखेंगे। और हमारे आसपास जो जानवर हैं वो भी इन्हीं सब पेड़ पौधों पर काफ़ी डिपेंडेंट होते हैं अपने खाने के लिए। तो इसके लिए सरकार जो है क्या-क्या काम करती है, हमारे साइंटिस्ट क्या काम करते हैं, जो एग्रीकल्चरल साइंटिस्ट हैं और भी जो साइंटिस्ट हैं, कैसे इन बीजों को जो है सुरक्षित और संरक्षित रखा जाता है, इसके बारे में मैं आपको आज बताऊंगा। और मुझे मैं फिर कह रहा हूं कि इसके बारे में बहुत कम जानकारी या बिल्कुल भी जानकारी आपको होगी नहीं। क्या होता है ये SEED BANK. और जिस जगह पे ये SEED BANK होता है उसको कहते हैं सीड वॉल्ट। और दुनिया में सबसे बड़ा सीड वॉल्ट कहाँ है और कितने सीड वॉल्ट्स हैं दुनिया में, और इंडिया में अपने देश में सीड वॉल्ट है भी कि नहीं है, और जो दुनिया का सबसे बड़ा सीड वॉल्ट है उसमें इंडिया का कोई हिस्सेदारी या इंडिया का कोई पार्टिसिपेशन है कि नहीं है। बहुत मज़ा आएगा आपको इस सेशन में, क्योंकि ये बिल्कुल नई चीज़ है। आप सोचिए दुनिया की जो सबसे बड़ी सीड वॉल्ट है वो कहाँ हो सकती है, क्योंकि सीड्स को आपको ठंडे में रखना है, एयर कंडीशन या बिल्कुल फ्रीजिंग जोन में उसको रखना है, क्योंकि हर सीड की प्रॉपर्टी अलग-अलग होती है। किसी को माइनस छः डिग्री टेम्परेचर चाहिए होता है, किसी को माइनस टू डिग्री चाहिए होता है, किसी को माइनस टेन डिग्री चाहिए होता है। तो इस तरह से उन सबकी प्रॉपर्टीज को केटर करते हुए कुछ ऐसा टेम्परेचर, ऐसा माहौल, ऐसा एटमॉस्फेयर चाहिए कि सीड्स जो हैं ये बचे रहें, सुरक्षित रहें और प्रिजर्व रहें बहुत लंबे समय तक, जिससे कि दुनिया में कोई भी विनाशकारी क्षण अगर आता है, DOOMS DAY अगर आता है, तो हम जब वो सीड्स खत्म हो जाएंगे या उनका विनाश हो चुका होगा, तो ये सीड्स जो हमने मैनकाइंड के लिए प्रिजर्व कर रखे हैं और अपने और भी जो जीव जंतु हैं उनके लिए प्रिजर्व कर रखे हैं, तो इनसे हमारा जीवन चल सके और हमको कोई परेशानी ना हो भविष्य में। तो आइए चलते हैं। ये हमारा नक्शा है, पूरे वर्ल्ड का नक्शा है, उसका एक पार्ट है ये। ये यूरोप का एरिया है और ये यूनाइटेड किंगडम है, इधर नॉर्वे है, स्वीडन है, फिनलैंड है, और ये नॉर्वे के ऊपर ही जो नॉर्वे ऐसे घूम के आया हुआ, इसी के ऊपर एक आर्किपेलागो है आइलैंड्स का, इसको बोलते हैं स्वालबार्ड आर्किपेलागो। और स्वालबार्ड में ही बहुत सारे आइलैंड्स हैं, उसी में एक आइलैंड है जिसमें ये जो वर्ल्ड का सबसे बड़ा और सुरक्षित जो SEED BANK है वो बनाया गया है। आइए उसी के बारे में आपको बताते हैं। तो ये उसका जो एक क्लोजअप रहा, ये पूरी दुनिया का नक्शा, यहाँ नॉर्वे ये मैंने आपको दिखा दिया। ये रहा स्वालबार्ड का एक नक्शा डिटेल। मैंने बताया था ना कि एक आर्किपेलागो है और आर्किपेलागो में क्या होता है, बहुत सारे आइलैंड से मिलकर बनता है। तो एक आइलैंड ये है, एक आइलैंड ये है, एक आइलैंड ये है, ये एक बड़ा आइलैंड है और छोटे छोटे तमाम पचासों आइलैंड्स हैं ये। इसी आइलैंड के ऊपर एक जगह है लॉन्ग ईयर बायन, और इसी में जो है the Svalbard global seed vault जो है वो यहाँ पे स्थित है। और ये एक और लोकेशन का नक्शा अगर इससे आप जानना चाहें, ये स्पिट्सबर्गन आइलैंड है, उस पे ये स्थित है। उस आर्किपेलागो में जगह है लॉन्ग ईयर बायन, जो आइलैंड है उसका नाम है स्पिट्सबर्गन। तो चलते हैं अब ये जो अपना स्वालबार्ड ग्लोबल सीड वॉल्ट है इसका डिटेल जानने के लिए, कैसे इसमें सीड्स को रखा जाता है और क्या इसकी विशेषताएं हैं। हाँ, यहाँ एक बात मैं आगे बढ़ने से पहले बता दूं कि इसमें किसी भी आम आदमी का जाना वर्जित है। कोई भी आम आदमी घूमने के लिए या किसी भी और पर्पज से यहाँ जाना उसका मना है, बिल्कुल वर्जित है। यहाँ सिर्फ वही रहेगा जो यहाँ का स्टाफ है, जो इसको मैनेज करता है। ये दोस्तों उस जगह का, ये पूरी बर्फ से ढकी हुई जगह है और ये उस स्वालबार्ड जो ग्लोबल ग्लोबल सीड वॉल्ट है नॉर्वे में, ये उसका एक विहंगम जो है एक फोटोग्राफ है, चित्र है। और ये ऐसे बना है कि एक माउंटेन है और माउंटेन के अंदर करीब करीब डेढ़ सौ मीटर की एक सुरंग है और ये हिस्सा जो आप देख रहे हैं ये खाली उसके एंट्रेंस का हिस्सा है। इसको किसी आर्किटेक्ट ने बना दिया और थोड़ा इसको डेकोरेट कर दिया और ये उसकी एंट्रेंस है। और यहाँ से फिर ये माउंटेन के अंदर, इस माउंटेन के अंदर ही सुरंग बना के ये पूरा बनाया गया है। कहते हैं कि ये पहले यहाँ पे कोई एक कोल की माइंस हुआ करती थी, उनको अबंडन कर दिया, उनको खत्म कर दिया और उसी कोल माइंस की वजह से जो वो खोदा गया है उसी में इस जो है सीड वॉल्ट को बनाया गया है। अभी मैं उसका डिटेल आपको दिखाता हूँ। और ये कुछ ऐसा दिखता है। और यहाँ पे मैंने बताया आपको कि जाना लोगों का मना है, nobody can enter the place. अब ये कहाँ स्थित है, क्या इसके बारे में थोड़ा बताते हैं। Nestled in the permafrost of Norwegian Arctic, the Svalbard global seed vault serve as a global repository for preserving plant seeds and in the case of catastrophic events. वही मैंने कहा कि जब कोई विनाशकारी इवेंट होगा, कैटास्ट्रोफिक इवेंट होगा, ऐसी घटना होगी जब सब ये प्लांट्स खत्म हो जाएंगे और सीड हमारे पास नहीं बचेंगे कि हम दोबारा खेती कर पाएं और अपने लोगों को खाना खिला पाएं, तब के लिए सीड्स यहाँ सुरक्षित रहेंगे और यहाँ रखे जाएंगे। अब एक वर्ड यहाँ पे आया परमाफ्रॉस्ट। और वैसे भी मैंने बताया जो जो नॉर्वे है जहाँ पे ये आइलैंड स्थित है वो आर्कटिक रीजन से भी ऊपर और आगे, मतलब नॉर्थ पोल की तरफ ये जो आइलैंड है वो स्थित है। और इसकी जो मेन रिक्वायरमेंट है जहाँ पे सीड्स रखे जाते हैं ये परमाफ्रॉस्ट होना चाहिए। परमाफ्रॉस्ट उस जमीन को, उस भूमि को कहते हैं जहाँ पे टेम्परेचर जो है हमेशा साल के बारह महीने, साल के तीन सौ पैंसठ दिन जीरो डिग्री से नीचे होता है। और वैसे तो ये जो सीड्स हैं यहाँ पे रखे जाते हैं, इनका जो टेम्परेचर है वो माइनस एटीन डिग्री पे इनको रखा जाता है। जहाँ कहीं भी ये परमाफ्रॉस्ट की बात आएगी तो समझ लीजिए वो वैसी ज़मीन जिसमें हमेशा जो है वो ठंडी रहती है और हमेशा वो जो है टेम्परेचर के कारण जमी रहती है। और इसका एक फ़ायदा ये भी है कि हमें इसमें कोई एक्स्ट्रा पावर की, इलेक्ट्रिकल पावर या उसकी ज़रूरत नहीं पड़ती है टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए, क्योंकि वो नेचुरली बिल्कुल प्राकृतिक तरीके से वो टेम्परेचर अपने आप में मेंटेन्ड है और वो हमेशा ज़ीरो डिग्री के नीचे रहता है। तो उसकी जो सॉइल की जो जो भी वाटर कंटेंट है वो हमेशा जमा रहता है। इसीलिए इस ज़मीन को, ऐसी धरती को, ऐसी भूमि को परमा फ्रॉस्ट कहते हैं। ये उसका क्रॉस सेक्शन है जो स्वालबार्ड का जो आपने देखा था, ये आपने एंट्रेंस वाला एरिया देखा था। और ये टनल है, ये सुरंग है जो कि सीधे सीधे माउंटेन के अंदर काट दी गई है। ये करीब करीब डेढ़ सौ मीटर लंबी टनल है। ये इसका एंट्रेंस वाला एरिया हो गया।
ये टनल जाके मिलती है, थ्री वॉल्ट रूम्स हैं, एक रूम ये, एक रूम ये, एक रूम ये। वॉल्ट मतलब एक तरह से बहुत बड़ा गोदाम, बहुत बड़ा एरिया जहाँ पे हम इन सीड्स को स्टोर करेंगे। और ज़ाहिर सी बात है जितने सीड्स को, जितनी मात्रा में सीड्स को स्टोर करना है तो ये एरिया बहुत बड़ा होना चाहिए। आज की डेट में जो सीड्स हैं वो खाली बीच वाली वॉल्ट में स्टोर किए जा रहे हैं और फ्यूचर के लिए इधर का और इधर का वॉल्ट जो है वो खाली रखा गया है। ये स्वालबार्ड का जो जो SEED BANK है उसका ये जो है क्रॉस सेक्शन और है, यहाँ पे इसको जो इसका टनल है इसको अंदर, इसके अंदर रीइंफोर्स किया गया है इसको, इसलिए कि इस पे किसी भी कीड़े वीड़े का या किसी भी इंसेक्ट का या किसी भी कोई हमला करे या आक्रमण करे तो उसका अटैक ना हो, तो इसको जो है अंदर से आरसीसी की एक स्लीव इसको जो है चढ़ाई गई है अंदर से, जिससे कि ये सुरक्षित रहे। जो और डिटेल है वो ये है कि the top security SEED BANK is designed to preserve the world's vital crops in case of global catastrophe. वही बार बार बात हो रही, जब कभी ऐसा कोई विनाशकारी घटना होगी तो उसके लिए ये बना हुआ है। और ये उसी हिसाब से डिजाइन किया गया है कि जो वर्ल्ड में, मतलब हम लोग तो जो अभी दिमाग चलता है तो वो नॉर्मल सीड्स की बात होती है, नॉर्मल क्रॉप्स की बात होती है, कुछ ऐसे ऐसे क्रॉप्स हैं जो बहुत रेयर हैं, बहुत महँगे हैं या बिल्कुल ही विलक्षण हैं, उन सबको भी स्टोर करने के लिए यहाँ पे पूरी तरीके से व्यवस्था की गई है। और ये टनल जो मैंने बताया कि वहाँ से करीब 93 मीटर्स की टनल है, ये तीन वॉल्ट्स हैं। Seed vaults maintained at minus, इनका टेम्परेचर जो है माइनस अठारह डिग्री तक मेंटेन किया जाता है। अब इसकी जो कैपेसिटी है वो 2.25 बिलियन सीड्स की है। 2.25 बिलियन हुआ 225 करोड़ सीड्स, और इसकी जो कॉस्ट आई है बनने में वो 8.9 मिलियन डॉलर्स, इसको ऐसे मान लिए कि लगभग ये 9 मिलियन डॉलर हुआ। अगर आज की डेट में देखा जाए तो इसकी कॉस्ट आई होगी लगभग 100 करोड़ रुपए, क्योंकि ये पुराना डेटा है। The vault can withstand a nuclear missile. अगर इस वॉल्ट के ऊपर कोई अटैक करना चाहे, न्यूक्लियर अटैक हो, मिसाइल अटैक हो, तो ये उसको झेल लेगी, उसको विथस्टैंड कर लेगी। It is carved into a permafrost so samples will stay frozen in case of power failure. अगर यहाँ बिजली चली भी जाती है, मैंने बताया कि इलेक्ट्रिकल जो पावर है उस पर इसकी डिपेंडेंसी है नहीं, ये अपने आप में ही टेम्परेचर को मेंटेन करे रहेगी। Vault is situated 130 meters above current sea level. No flooding risk if Greenland or Arctic ice melts. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और इसकी जो हाइट है वो सी लेवल से वो 130 मीटर है, तो ये जो फ्लडिंग वगैरह का जो प्रॉब्लम है उससे भी ये बिल्कुल सेफ है।
ये उसका एक और व्यू है, ये उसका एंट्रेंस वाला एरिया है। इधर सामने से एंट्रेंस होती है, फिर ये पहाड़ के अंदर जो है टनल जाती है। और ये जो लोग हैं वो सब यहाँ पे काम करने वाले हैं, क्योंकि मैंने बताया कि बाहरी किसी आदमी को यहाँ एंट्री अलाउड नहीं होती है। और ये जो टनल है उसके अंदर इस तरह से जो है ये ट्रॉली से जो है सीड्स के जो बॉक्सेस हैं वो ले जाए जाते हैं, फिर वहाँ पे रखे जाते हैं। ये सब सर्विसेज का एरिया है। ये इसको ठंडा करना या लाइट वगैरह के लिए इलेक्ट्रिकल पावर चाहिए होगा, तो ये सब जो है उसी तरह से ये सब बने हुए हैं। कभी इन केस अगर कभी कोई गर्मी होती है, मान लीजिए कोई ऐसा हुआ एक दिन, दो दिन, चार दिन, दस दिन ऐसा हुआ कि वो टेम्परेचर जो है बढ़ गया, तो उसके लिए जो है ये इलेक्ट्रिकल पावर का भी जो इस्तेमाल हम कर सकते हैं और इसको ठंडा कर सकते हैं। अब यहाँ पर जो ये इतना इम्पोर्टेंस इसकी क्यों है कि जो दुनिया भर में, पूरे विश्व में जो एग्रीकल्चरल संस्थान हैं, जो रिसर्चर्स हैं, जो रिसर्च इंस्टीट्यूट्स हैं, जो रिसर्च ऑर्गेनाइजेशंस हैं, और जो नेशनल लेवल पे देशों के जो रिसर्च ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जो एग्रीकल्चरल रिसर्च इंस्टीट्यूट्स हैं, उन्होंने अपने सैंपल्स को यहाँ पे रखा है। तो इससे आप समझ लिए कि इसकी इंपॉर्टेंस कितनी है। ये जो इंटरनेशनल जीन बैंक्स हैं, इन्होंने कितने सैंपल्स यहाँ रखे हैं ये मैं आपको बताता हूँ। International maize and wheat improvement centre, इसने एक लाख तिहत्तर हजार सात सौ उन्यासी इतने जो है नंबर ऑफ एक्सेशन। एक्सेशन मतलब वो जो बॉक्स है जिसमें वो सीड्स आते हैं उसको कहते हैं। तो इतने सारे इन्होंने रखे हैं। इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट ये फिलीपींस में है, और फिलीपींस का जो राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट है काफी फेमस है, एक लाख छब्बीस हजार चार सौ सैंतालीस रखे हैं। इसी तरह इंटरनेशनल क्रॉप रिसर्च इंस्टीट्यूट उसने इतने रखे हैं, और world vegetable centre, international institute of tropical agriculture, सबने सबने यहाँ पे अपने सीड्स को, अपनी जो प्रॉपर्टी है उसको बायोडाइवर्सिटी से बचाने के लिए और अपने जो सीड्स हैं जिनको बड़ी मुश्किल से उनको उन्होंने डेवलप किया है इतने सालों में, उसको बचाने के लिए यहाँ पे रखे हुए हैं। इसी में इंटरनेशनल तो ये हो गए, और नेशनल जो ऑर्गेनाइजेशन है उसमें national plant germ plasm system USA ने इतने बॉक्सेस रखे हुए हैं। Leibniz institute of plant genetics Germany, Canada, Australia, Sweden, Republic of Korea, Netherlands, इन सब ने यहाँ पे जो है एक्सेशंस मतलब जो बॉक्स हैं उसमें सीड्स भर के जो भी उनके लिए वैल्यूबल हैं, जो भी उनके लिए ज़रूरी हैं, वो सब यहाँ पे रखे हुए हैं। आपको लगता होगा इंडिया ने यहाँ पे कोई काम किया है, इंडिया का यहाँ कोई पार्टिसिपेशन है कि नहीं है, तो इंडिया ने भी यहाँ पे जो है अपने सीड्स रखे हुए हैं। वो जो तुअर दाल है जिसको पूरी कुछ इंडिया के हिस्सों में तुअर दाल कहा जाता है, नॉर्दर्न इंडिया में अरहर की दाल कहा जाता है, इंग्लिश में उसको पिजन पी कहा जाता है। ये उसकी फोटोग्राफ है। तो पिजन पीस का ये फोटोग्राफ है, ये अरहर की दाल है। जब दाल बनने के पहले जो उसका सीड होता है वो इस तरह का होता है। तो इंडिया ने अप्रैल 2014 में India made its first seed deposit to the Svalbard global seed vault with one box of 25 accessions of pigeon pea. The official deposit took place on April 9, 2014. अब ये कह रहे हैं one box of 25 accession, box बड़ा हो गया, छोटे छोटे बॉक्स होते हैं वो एक्सेशंस हो गए, उसके अंदर सीड्स होते हैं। शायद एक बॉक्स में, ये बहुत रेलेवेंट नहीं है लेकिन मैंने जितना पढ़ा है शायद एक बॉक्स में 500 सीड्स जो है उसकी कैपेसिटी होती है। तो इस तरह से ये स्टोर किए जाते हैं। तो official deposit took place on April 9, 2014। Pigeon peas are called by many vernacular names in the regional languages of India, तुअर दाल और अरहर की दाल और रहड़ी दाल इन हिंदी। ये रहा पिजन पीस। ये इंडिया ने कि मतलब हमारे देश की ये जो इतनी बहुमूल्य संपत्ति है जिसपे अरहर की दाल बहुत लोग खाते हैं, बहुत लोगों, लोग इस पे डिपेंडेंट होते हैं, ये कहीं विलुप्त ना हो जाए, इसको कोई क्षति ना पहुंचे, तो इसके लिए एहतियातन इतने सारे सीड्स वहाँ स्वालबार्ड ग्लोबल SEED BANK में इंडिया ने भी जमा कर रखे हैं। मैं बता दूं कि जो स्वालबार्ड ग्लोबल सीड वॉल्ट है ये दुनिया का सबसे बड़ा SEED BANK है। इतनी देर से मैं आपको इसके बारे में बता रहा हूं तो आपके मन में कुछ तो कौतूहल होगा कि कैसा दिखता होगा। तो आइए आपको एक वीडियो दिखाते हैं जिससे आपको आइडिया लग जाए कैसा होगा ये स्वालबार्ड SEED BANK। ये अंदर से इस तरह का है और इसको ये बताते हैं कि दुनिया का सबसे बहुमूल्य कमरा है, उसकी चाबी उसको मैं खोल रहा हूं। वाकई यहाँ खाने का सिस्टम रखा हो, इतना बहुमूल्य चीजें वहां रखी हों कि हम पूरा मैनकाइंड उस पर डिपेंड होता हो, तो वो कमरा तो सबसे बहुमूल्य होगा ही। और ये उसी टनल में, उसी वॉल्ट में जा रहे हैं। और कुछ इस तरह से इसमें अंदर से पूरी बर्फ जमी रहती है और इस तरह से कुछ स्टोर होता है, स्टोरेज होता है सीड्स का, जो कि वाकई हमारे लिए इनवैल्यूएबल हैं, बिल्कुल अनमोल, अमूल्य। ये कुछ वैरायटीज हैं जो वहाँ रखी हुई हैं। ये बता रहे हैं कि दुनिया के बहुत सारे देशों, जर्मनी है, ब्राजील है, स्वीडन है, इंडिया है, मेक्सिको है, फिलीपींस है, जापान है, बहुत सारे देशों ने अपने अपने जो भी क्रॉप्स हैं, उनके जो सीड्स हैं यहाँ पे रखे हुए हैं। और इस तरह से कुछ वो रखा जाता है, इसकी नंबरिंग होती है जिससे कि पूरी प्रॉपर्ली पूरा रिकॉर्ड रहे।
दोस्तों, स्वालबार्ड ग्लोबल SEED BANK इसको कहते हैं और इस ग्लोबल SEED BANK के अलावा दुनिया भर में करीब 1500 सीड बैंक्स और हैं, क्योंकि सारे देशों को इस बात की चिंता होती है और चूंकि वो इंटरनेशनली आपस में कम्युनिकेशन होता है तो एक देश के साइंटिस्ट, एग्रीकल्चरल साइंटिस्ट दूसरे देश के टच में रहते हैं, सबको पता है कौन क्या कर रहा है। तो सबको ही इस बात की चिंता है कि हमारे देश में जो बहुमूल्य क्रॉप हैं उन सबको बचाया जाए। तो सबने ही अपने यहाँ इस तरह का जो SEED BANK है वो बना रखा है। उसमें जो प्रमुख है वो आपको मैं बता दे रहा हूँ। स्वालबार्ड के अलावा एक मिलेनियम SEED BANK प्रोजेक्ट है, वो यूनाइटेड किंगडम में है। उसी तरीके से Vavilov Institute of Plant Industry ये सेंट पीटर्सबर्ग रशिया में है। Berry Botanic Garden Portland Oregon, seeds from endangered plants of the Pacific Northwest, International Centre for Tropical Agriculture Colombia, International Potato Centre, ये पोटैटो का बड़ा जलवा है वहाँ पेरू में। पेरू एक छोटा सा देश है साउथ अमेरिका में, उसकी कैपिटल है लीमा। लीमा में ही जो है ये SEED BANK जो है बनाया गया है। International Institute for Tropical Agriculture Ibadan Nigeria में, यहाँ भी ये जो SEED BANK है वो बनाया गया है। डिफरेंट डिफरेंट, चाहे वो फ्रूट्स के हों, चाहे पोटैटो हो, चाहे बहुत सारे, मैं कितने नाम गिनाऊंगा, मगर हाँ, जिस देश को लगता है कि ये हमारे लिए वैल्यूबल है उसका सीड जो है वो अपने SEED BANK में या स्वालबार्ड SEED BANK में या कहीं भी जहां उसको, अ, प्रेफरेंस हो वहां वो जमा कर सकता है। ऐसे ही इंडिया ने भी एक सीड वॉल्ट बनाया है, SEED BANK बनाया है। और दोस्तों, जानकर आपको बहुत फक्र होगा कि जो इंडिया का SEED BANK है ये स्वालबार्ड SEED BANK के बाद दुनिया का सेकेंड लार्जेस्ट SEED BANK है और ये बनाया गया है लेह में। आइए इसके बारे में जानते हैं। The Indian Seed Vault is a secure seed bank located in a high altitude mountain pass on Changla in Ladakh, India. It was built in 2010 jointly by the Defense Institute of High Altitude Research and the National Bureau of Plant Genetics Resources and is the second largest seed bank in the world. है ना फक्र की बात। और ये बनाया गया था 2010 में, कंप्लीट हो गया था ये। इसकी जो तस्वीर है वो इस तरह की है। इसके बारे में डिटेल्स जो है वो मैं थोड़ा बता देता हूँ आपको। ये ऐसा दिखता है। ये भी चूंकि ठंडा एरिया है, बर्फ से कवर रहता है, लगभग लगभग परमाफ्रॉस्ट है। साल में एक आध दिन या एक दो दिन ऐसा होता है कि टेम्परेचर जीरो डिग्री से ज़्यादा निकल जाता है, अदरवाइज ये परमाफ्रॉस्ट ही रहता है। इंडियाज DOOMS DAY वॉल्ट, जो स्वालबार्ड की, अ, वॉल्ट है, SEED BANK है, उसको कहते हैं DOOMS DAY वॉल्ट। तो उसी तर्ज पे कहा गया है ये इंडियाज DOOMS DAY वॉल्ट है। इसकी लोकेशन है चांगला टॉप लद्दाख। ऊंचाई है 17,500 फीट। टेम्परेचर इसमें रहता है Minus four degree centigrade to minus forty degree centigrade और इसमें जो है it holds over ten thousand seeds और जो ये जो मैनेज किया जा रहा है वो डीआरडीओ द्वारा मैनेज किया जा रहा है, वो डिफेंस की एक इकाई है। डीआरडीओ मतलब डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन। और ये इतना बड़ा है कि it may one day serve as a backup to Svalbard global seed vault. मतलब वहाँ पे अगर कभी जगह खत्म हो जाए, हालांकि वहाँ पे अभी एक ही वॉल्ट में जो प्रेशियस सीड्स हैं वो रखे गए हैं, इधर और उधर की जो दो वॉल्ट्स हैं खाली हैं, जब वो भर जाएंगी तब शायद इसकी नौबत आए कि लोग इधर की तरफ रुख करें और यहाँ पे अपने सीड्स रखें। तो मुझे लगता है कि ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट, बहुत रोचक जानकारी, बिल्कुल अलग हटके, ये कहीं आपको ना पेपर में पढ़ने को मिली होगी इधर रिसेंटली, ना कहीं टीवी पे, ना कहीं सोशल मीडिया पे। मुझे लगा कि ये जानकारी बड़ी रोचक है, आपके सामने लेके आना चाहिए। दोस्तों, अगर ये मेरी जानकारी, मेरी रिसर्च आपको पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। अपना आशीर्वाद बनाए रखें, अपना ख्याल रखिएगा। बहुत बहुत शुभकामनाएं। नमस्कार।